लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शाहिद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुँचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि तो आपके जीर नेता है सायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वह जो उनको कश्ट हुआ जोड़ी है हमेशन अधानी पे हमेशन अधानी पे अभी मी क huश खुआ है वह कि जो कॉश्ट हुआ है में पायिए, विषङ पे अभी मी करुआ है मगर मगर सुनिए तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी थोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र है आज आज आपको डरने की ज़रूद नहीं तो कि आज जो मेरा भाशन है और आप तो तो कि आज जो में जो मेरे तो लो में पहल जो compass कि हता लोग कि आज एएभमावẤ कि आज एससाइएब तो आज आज कोई गबराने की जरुरत नहीं है आज मैं अपना भाशन में जो भाशन है वो अदानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूं तो आप ठोड़िये तो आप रिलाक्स कर सकते हैं आप शांत रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डिरेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब रूमी ने कहा था जो शब दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाहरा हूं मैं दिल से बोलना चाहरा हूं और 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 मैं और मैं आज मैं आज आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूंगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूंगा मगर इतना नहीं मारूंगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं पिछले साल 130 दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ फैर ये हमारा टाइम खतम करने का साज़े से नहीं करूंगा इस समुदर अधीर हदे आधीर हदे इस समुदर के आधीर हदी के समुदर के खट से अभाष कि आ काने का बात की मत बोलें आप है आप प्लिस मैं समुंदर के तट से कश्मीर के बर्फीली पहाडी तक चला नहीं लदाक तो मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दोरान यात्रा के बाद कि राहुल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझे से पूछते थे, शुरुवात में मुझे, मेरे मुझे से जवाब नहीं निकलता था, शाहिद मुझे ही नहीं मालूम था, कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की, जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ, मैं सोच रहा था, मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूँ, समझना चाहता हूँ, लोगों के बीच में जाना चाहता हूँ, मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था, थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी, जिस चीज से मुझे प्यार था, जिस चीज के लिए, मैं मनने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए, मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए, मैंने दस साल, हर रोज, गाली खाई, उस चीज को मैं समझना चाहता हूँ, यह है क्या, जिसने, मेरे दिल को, इतने, भई आप रनिंग कमेंटरी बंद करें तो हम भी चलो करेंगे, जिस चीज, जिस चीज ने मेरे दिल को, इतनी मजबूती से पकड़ रखा था, उसको मैं समझना चाहता हूँ, शुरुआत में, जैसे मैंने शुरू किया, सालों से, मैं हर रोज, आठ दस किलोमीटर दोड़ता हूँ, तो मेरे दिमाग में था, कि अगर मैं दस किलोमीटर दोड़ सकता हूँ, तो पच्चिस किलोमीटर चलने का क्या मतलब, कोई बड़ी बात नहीं, यह मैंने सोचा था, आज मैं उस भावना को देखूँ, तो वो अहंकार था, कि मैं यह कर सकता हूँ, यह कुछ नहीं है, तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था, मगर भारत अहंकार को एक दम मिटा देता है, एक सेकंड में मिटा देता है, तो हुआ क्या? दो-तीन दिन में, मेरे घुटने में दर्ब शुरूँ हो गया, पुरानी इंजरी थी, और जबर्दस दर्ब हर रोज में उठू और मेरे घुटने में दर्ब हर कदम में दर्ब तो पहले दो-तीन दिनों में जो अहंकार था, जो मतलब भेड़िया जो निकला था, वो चीती बन ने एक दम, जो हिंदुस्ताइन को अहंकार से देखने निकला था, वो पूरा वा पूरा अहंकार गायब हो गया, और रोज मैं दर्ब रड़ के चलू, कि क्या मैं कल चल पाऊंगा, ये ये मेरे दिल में दर्ब था, और जब भी ये दर्ब बढ़ता था, जब भी ये दर्ब बढ़ता था, कहीं न कहीं से, कोई न कोई शक्ती, मेरी मदद कर देती, एक दिन मैं सेह नहीं पारा था, एक छोटी सी लड़की आती है, मुझे चिठ्ठी दे देती, मैंने चिठ्ठी खोली, आठ साल की थी, उसमें लिखा था, राहूल, I am walking with you, don't worry, उसमें मेरे पैर में चोट देखी, और उसमें अपनी शक्ती मुझे दे दी, सिर्क उसमें नहीं, लाकों लोग में, और शुरुआत में, जब मैं चल रहा था, कोई किसान आता था, कोई किसान आता था, मैं एक दम उसको, पहले उसको अपनी बात बताता था, कि आपको ये करना चाहिए, आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए, मगर इतने लोग आए, हजारों लोग आए, कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया, मैं, जो मेरे दिल में, बोलने का डिजायर था, वो बंद हो गया, बोली नहीं पाया, क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था, और एक, समनाका सा चाहिए, बीड की आवाज थी, भारत जोडो, भारत जोडो, भारत जोडो, और जो मेरे से भाग करता था, उसकी आवाज में सुनता लिया, हर रोज, सुबह छे बजे से, रात साथ आठ बजे तक, आम आदमी, गरीब, अमीर, बिजनस्मेन, किसान, मजदूर, सब के आवाज, आ रहो, आ रहो, आ रहो, आप, आप कल से रुके, आप थोड़ा और रुक लाओ, पाज़द में रुक जाओ, तो, ये चलता गया, मैं, बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास, एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई, और उसने मुझे कहा, उसने कहा, उसने मुझे कहा, मेरे आप में देख कर, उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंदल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, ये ही बचा है, मेरे खेक का, मेरे खेक का, ये ही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैंने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पुछता था, भाया, आपको भीमा का पैसा, मिला, वो पूछा, भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, और किसान में मेरा हाट पक्रा, किसान मुझे कहता है, कि नहीं राहुल जी, मुझे भीमा का पैसा नहीं मिला, हिंदुस्तान के, बड़े उद्योग पतियों ने, वो मुझसे छीन लिया, मगर इस बार, बड़ी अजीब सी चीज हुई, जब मैंने किसान को देखा, और वो मुझसे बोल रहा था, तो जो उसके दिल में दर्द था, वो मेरे दिल में आया, जो उसके आँखों में शरम थी, जब वो अपनी बीबी से बात करता था, वो शरम मेरे आँखों में आई, जब, हाँ, जब, उसकी जो भूख थी, वो मुझे समझाई, और उसके बाद, यात्रा बिल्कुल बदल गई, मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी, मुझे सिर्क उस व्यक्ति के आवाज सुनाई देती थी, जो मेरे साथ बात कर रहा था, उसका दर्द, उसकी चोट, उसका दुख, मेरा दुख, मेरी चोट, मेरा दर्द बन लिए, भाई और बेनो, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि ये देश है, कोई कहता है, ये अलग अलग भाशाएं हैं, कोई कहता है, ये जमीन है, मिक्टी है, कोई कहता है, ये धर्म है, ये सोना है, ये चांदी है, मगर भाई और बेनों सच्चाई है, कि ये देश एक अवाज है, ये देश सिर्फ एक अवाज है, ये देश, इस देश की लोगों की, अवाज है, इस देश के लोगों का दर्द है, दुख है, कठिनाया है, और अगर हमें, इस अवाज को सुनना है, तो हमारे दिल में जो अहंकार है, हमारे जो डिजायर्ज है, हमारे जो सपने हैं, उनको हमें परे करना पड़ेगा, जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान की आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देती है अब आप कहोगे ये बाट मैंने नॉन कॉन्फिदेंस मोशन में क्यों रखते कि इसका क्या मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले है क्यूंकि बाई और बेनों पर पुरा सूच सब निढThe से अच्वर스가 हे अब हुर मत रोके ङाद कर एंप हमें मत रोके गाद इस इस सब देखें करें यह हम हमको मत रोकेगास अब सब देखने हैं करे निए आप हमको फिर बस रोकिया तो स्टिकर सर्ट बारत एक आवाज है बारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस आवाज को सुनना चाहते हमें अहंकार को नफरत को मिटाना पड़े हैं स्टिकर सर्ट कुछी दिन पहले मैं मनेपूर गया हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनेपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनेपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई ये है कि मनेपूर नहीं बचा है मनेपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनेपूर को आपने बाट दिया है तोड़ दिया है मैं मनेपूर में रिलीफ कैंप में गया रिलीफ कैंप में आज आ रहा हूं आज आ रहा हूं मनेपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाओं से बात की कर देखेंगे कर देखेंगे और बनेपुर के कैम्प्स में मैंने महिलाँ से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंतुई जी ने आज तब नहीं किया कि एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आपके साथ कि एक मंत्री बोलने एक-एक मंत्री खड़े होके बोलने किया ताओ से तबिएक मंत्री खड़े होके है ऐसे कर आप सब्सक्राइब पूरय सांस्त खड़े होंगे यापर वे घए नियजुकचा कर विह एक कि पूर्य सब होगे मैं मैं बहुत साही माहिलाओं से बात किया मगर मैं आपको दो धारन देना चाहता हूं एक महिला मुझे कहती है मैंने क्या मैंने कहा क्या हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोता सा बेटा एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आँखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिए आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूप नहीं जूट आप बोलते हो जूप मैं नहीं बोलता हूं मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था वो मैंने छोड़ दिया मैंने उनसे पूछा कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं सिर्फ मेरे जो कपने हैं ये मेरे पास है और फिर इधर उदर धूंडती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक ओर एक और उधरन एक और उधरन दूसरे कैंप में मैं एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या हुआ तुम्हारे साथ और जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द सुने का आप धेरे लिए महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द नहीं सुन सकते जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुम्हारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कापने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिष्टे देखा और वो बेहोश हो गए मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गए तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिये हैं स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हत्या की है सिर्फ मनिपूर के लए हिंदुस्तान की हत्या की है कि राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मौडर किया है कामेरा इना अपिस हो या जले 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 अरे दो भाग किये हैं चाहब करें जी करें अरे माने समी सब्सक्राइब का हुआ शांती रखें प्लीज प्लीज की माने प्लोर कैंड़ वा अजय सब्सक्राइबला तो आज पंधियक सब्सक्राइब Thank You हमले आज और those You ह aveva नहें है grow up ां बानी बिरहां पर पहलब see मैं कर दो हुआ हैं आज बाते नहीं इस तदर ने लोगों को नोग इसमें लेट क्या हुए है रहु नादी को माफी मंदर चाहिए रहु नादी का कोंगरेस पाटी साथ जाना इस प्रशाशन किया है नोर की स्कॉर्स नहीं ने लोगों किया है आज इस तरह के बिलिटेंट तिया ते बाइब बाइदा किया है ग्रियर्स से तारत हो्ग्रस पाटिस के वुझे जब होएई क्राइब नियुक्त L गोजिए है रगाने ड्री पाट बाट है राट बाट बाट भाट गट एंदिए अबम को यहा वहा व्हुन नीस हुं प्ति निये skin इसमें प्राशन suis एसमें कि फ़्ट देख्पोड में नो 안वेग्ट व्हुन प्लीज बेटिये, चल एक का न्हीक ब्लाच एक के ताधिये, बैटिये, प्लीज बेटिये प्लीज बेटिए प्लीज बालु जी प्लीज प्लीज बालु जी प्लीज एक मिट एक मिट प्लीज प्लीज बेटिए मार्निय सदश्यगन जिस तरीके का व्यहार आप तेमिल पराचर कर रहे हैं इस तरीके से सदर नी चलेगा इस तरीका ठीक हुए है जब मैंने किसी को कहा है तो कहा है ऐसे सदर नी चलेगा और भाई के सदर नी चलाना चाहिए जलत तरीका है नौ ऐसे सदर चलने वाला नहीं है जो माने सदर टेबिल पाया है उनके खिलाब कारवाई होगी बैठिये बैठिये आप भी बैठिये आप भी बैठिये माने मंतरी जी प्लीज बैठिये बहारत माता प्ली बैठिये आप मैं बहुत शांती से सुन रहा हैं है इसका तरीका Sandi नहीं वुचीत heeft हो अप आप यह तरीका यह कि हाप अब जैसे मैंने जैसे मैंने और मृक्त प्लीज प्लीज ऊद利ज I जैसे जैसे मैंने बाशन के शुरुवात में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जन्ता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हत्याती है आप देश द्रोही हो आप देश भत नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश द्रोही हो आपने देश की हत्या मनिपूर में की प्लीज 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 बैठे झाल शुखते हैं उसी निये आपके प्रधार मंप्री मनिपूर में नहीं जाते हैं मनिपूर में हिंदुस्तार की हत्या किये है बारत बाता की हत्या किये है मनिपूर में मनिपूर के लोगों के दिल में छिए एक बेठी को सब्सक्ता सब्सक्राइब सब्सक्राइब। यचीए बीश बेटिया प्लीश डेठी कि आप वोलें फिर आप भरत माता कि रखवाले नहीं हो आप फारत में अद्धा के हधिया रहो प्लीज मानि सुवे फ्लीज प्लीज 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 देखिये मानि सदेश्ट करण प्लीज प्लीज माने सदशगन भारत मा हमारी मा है हमें सदन में बोलते समय सयम बरतना चीए मैं अपनी मा की हत्या की बात कर रहा हूँ मैं मनिपुर में अपनी मा की हत्या की बात कर रहा हूँ मैं आदर से बोल रहा हूँ आपने मेरी मा की हत्या की मनिपुर में एक मेरी माँ यहां बेदी है दूसरी माँ को आपने मनिपुर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे तब तक आप मेरी माँ के हद्या कर रहे हो हिंदुस्तान की सेना मनिपुर में एक दिन में शांती ना सकती है हिंदुस्तान की सेना का प्रयोग नहीं कर रहे हो क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपुर में मारना चाते हो तो अगर नरेंदर मोधी जी हिंदुस्तान के आवाज नहीं सुनते है अगर हिंदुस्तान के दिल की आवाज नहीं सुनते हैं तो किसकी आवाज सुनते हैं दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं और इसलिए सुनते हैं पूस्ट पहले आपका गलत तरीका है आप सीनियर शजाश है आप इस तरिके अब आप बात करिए लेकिन इस तरीके से पोश्ट लाना यह उसीट नहीं है किसी तरीके रावन रावन दो लोगों की सुनता था रावन दो लोगों की सुनता था मेगनाथ और कुम्बकरद वेसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमिच्छा और अधानी बाई और बेनो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था प्लीज माने सदेशे हैं आप सही है मिद बोलें आप यह सदन है आप तरीके से बोलें माने सदेशे हैं रावन को नहीं मारा था रावन के अहंकार ने रावन को मारा था आप पूरे देश में केरो सिन भेक रहे हो पूरे देश में आप केरो सिन भेक रहे हो आप में मरिपूर में केरो सिन भेकी और पे चिंजारी लगा दी अब आप भरियाना में कर रहे हो पूरे देश को आप जलाने में लगे हो आप पुरे देश में बारत माता की हत्या कर रहे हो जन्यवाद की कर आप सदन में किस तरीके का बोल जा चाहते हैं यह सदन माने से देशे चंसद है माधि! माधि! जाल आप बारत माधि! माधि!